One, two, three, come on!
Welcome to EduKativ. Hello friends, welcome back to my channel जिसका नाम है EduKativ और मैं हूं आप सबका फ्रेंड हर्षित। तो आज हम सीखेंगे कि हम घर पर वेस्ट मटेरियल से rakhi kaise bana सकते हैं, वो भी ज़ीरो रुपीज़ में, बिना घर के बाहर जाए। तो फ्रेंड्स, मैंने वो सारा सामान ले लिया है जो हमें अपनी फर्स्ट rakhi बनाने के लिए चाहिए। तो मैं आपको सारा सामान बता देता हूँ जो जो कि हमें चाहिए फर्स्ट rakhi के लिए। हमें सबसे पहले चाहिए एक नीडल, एक थ्रेड। थ्रेड आप कोई सा भी ले सकते हैं। मैंने अभी एक मोली ली है जो कि हम पूजा में यूज़ करते हैं। सेकंड है हमारा एक शेल, और उसके बाद है कुछ वुडन बीड्स और कुछ वाइट बीड्स। तो उस चलिए हम अपनी rakhi बनानी स्टार्ट करते हैं। फर्स्टली हम अपने वुडन बीड को अपनी निडल से पास करके अपने थ्रेड में डाल देते हैं। और फ्रेंड्स, आप सब लोग ये अपने पेरेंट्स के साथ रहकर ही करें क्योंकि आपके हाथ में निडल लग सकती है। तो अपनी सेकंड वुडन बीड डाल देते हैं हम अपनी निडल से पास कर कर अपने थ्रेड में। अब हम उसके बाद डालेंगे हम अपनी वाइट बीड्स। वाइट बीड भी डल चुकी है हमारे थ्रेड के अंदर। अब एक और वाइट बीड डालेंगे हम। आप कितनी भी डाल सकते हैं या फिर आप इन्हें अवॉइड भी कर सकते हैं। उसके बाद मैं एक और अलग तरीके के बीड डालूंगा, वो भी हमारी डल चुकी है। उसके बाद मैं एक शेल डालूंगा। हमारा शेल भी इसमें डल चुका है। उसके बाद हमें वही सेम प्रोसेस करना है, पर थोड़ा सा उल्टा। और उल्टे के लिए हमें क्या करना है, हमारी ये लंबी वाली बीड डालनी है हमें उल्टे के लिए, जो कि मैंने डाल दी है। उसके बाद हमें डालना है हमारा वाइट बीड। ये इसके अंदर से अच्छे से पास नहीं हो पाते, इसलिए थोड़े अच्छे से करें और थोड़ी सावधानी से करें। ये हमारा वाइट बीड भी डल चुका है। अब हमारे सेकंड वाइट बीड, उसके बाद हमारी है वुडन बीड्स। तो ये वुडन बीड्स डालने के बाद मैं आप सबको दिखाऊंगा एक कमाल। हमारी वुडन बीड्स भी डल चुकी है। तो फ्रेंड्स देखिए कितनी अच्छी rakhi लग रही है। हमें बस इसके बाद एक चीज़ करनी है, हमारे साइड में नोट बांध देनी है ताकि यहाँ से गिर ना सके। तो मैं एक नोट बांध देता हूँ इधर।
और उधर की साइड आप निडल निकालने के बाद बांधने नोट। तो फ्रेंड्स, क्या कितनी अच्छी लग रही है ना हमारी rakhi, लग रही है ना? अगर लग रही है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए। तो चलिए बनाते हैं अपनी सेकंड rakhi. फ्रेंड्स, मैंने अपनी rakhi making के लिए कोई भी सामान बाहर से नहीं ख़रीदा है क्योंकि अभी लॉकडाउन है, तो मैं अपने घर में से ही एडजस्टमेंट कर रहा हूँ सब सामानों की। आप भी अपने घर में से ले सकते हैं नॉर्मली सारे सामान। तो चलिए देखते हैं हमें क्या क्या सामानों की ज़रूरत है सेकंड rakhi के लिए। फर्स्ट एक कॉटन बॉल। कॉटन बॉल मैंने खुद बनाई है नॉर्मल कॉटन से, जो कि सर के घर में होती है। एक रेड बीड, रेड की जगह आप कोई और बीड भी ले सकते हैं। एक रेड स्ट्रिप, एक ब्लू स्ट्रिप और एक ब्लैक कार्डबोर्ड। ये सब कुछ कलर्स ऑप्शनल है, कोई से भी कलर ले सकते हैं आप, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो चलिए हम अपनी rakhi making स्टार्ट करते हैं सेकंड वाली। तो उसके लिए हमें फर्स्टली एक कॉटन बॉल चाहिए। उसे मैंने बहुत अच्छे से कॉटन से बनाया है, आप भी बना लीजिएगा। अब हमें सेकंड थिंग चाहिए सीजर। हमें सीजर से इसकी टू आईज काटनी है, तो मैं आपको काट कर दिखा देता हूँ। फ्रेंड्स, मैंने काट ली है, देखिए कितनी अच्छी आई कटी है इसके लिए। तो मैं इसे पेस्ट कर देता हूँ अपने इस गुड्डा पे। मैंने फेविकॉल इस पर लगा दिया है, अब मैं यहाँ पर इसे पेस्ट कर देता हूँ। ऐसे ही एक और आई काट लीजिए आप लोग, उस पर भी फेविकॉल लगा दीजिए। मैं आपको सब कुछ कर कर दिखा रहा हूँ, कुछ भी स्किप नहीं कर रहा हूँ। आप चाहे तो कुछ प्रोसेस स्किप कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, मैंने अपने इस कॉटन बॉल पर दोनों आईज पेस्ट कर ली है। तो अब उसके बाद मैं रेड बीड को इस पर पेस्ट कर देता हूँ फेविकॉल लगाकर। मैंने फेविकॉल लगा दिया है अपने बीड पर। अब मैं यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ। ये थोड़ा सा टाइम लेगी पेस्ट होने के लिए, लेकिन ये थोड़ी देर में पेस्ट हो जाएगी। फ्रेंड्स, मैंने ये स्ट्रिप कट कर लेता हूँ। ये मेरी कितनी अच्छी स्ट्रिप कट हो चुकी है। इसे मैं थोड़ा सा और शेप दे देता हूँ। फ्रेंड्स, दे दिया मैंने थोड़ा सा और शेप। अब मैं इस पर फेविकॉल लगाकर इसे पेस्ट कर देता हूँ। चलिए फेविकॉल लगाते हैं और पेस्ट करते हैं इसे। ये यहाँ पर हुआ पेस्ट। फ्रेंड्स, देखिए हमारा ये कॉटन बॉल कितने अच्छे rakhi में कन्वर्ट हो चुकी है। अब इसे थोड़ी देर के लिए सूखने के लिए छोड़ दीजिए 15 टू 20 मिनट्स के लिए। उसके बाद इसे आप देखेंगे तो ये बहुत अच्छे से पेस्ट हो गई होगी।
Fifteen minutes later.
Friends, मैंने एक स्ट्रिप ले ली है इसके नीचे लगाने के लिए। आप चाहे तो कोई थ्रेड या फिर कोई रिबन भी ले सकते हैं। तो फर्स्टली हम अपने इस स्ट्रिप को रख देते हैं, उसके बाद इस पर फेविकोल लगाते हैं। हमने फेविकोल लगा दिया है। फिर हम अपने स्टडी को इस पर पेस्ट कर देते हैं। तो फ्रेंड्स 15 टू 20 मिनट्स के बाद ये भी पेस्ट हो चुका होगा।
Fifteen minutes later.
फ्रेंड्स देखिए कितनी क्यूट लग रही है हमारी rakhi. आप भी ऐसी rakhi बनाइए, बहुत अच्छी लगेगी और अपने भाइयों को बांधिए। हमारी दोनों के दोनों rakhi जी कितनी ज़्यादा क्यूट लग रही है, आप भी बनाइए। और सबसे बड़ी बात फ्रेंड्स, हमने इन rakhi पे एक भी पैसा खर्च नहीं करा है और ना ही हम बाहर गए हैं। कोरोना का भी कोई डर नहीं है। आप भी बनाइए, अपने भाइयों को बांधिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और happy Rakshabandhan. Bye bye friends, फिर मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में किसी अमेजिंग आइडिया के साथ।
One, two, three, come on!